सुप्रभात विद्यार्थियों विद्यार्थियों, आज हम इस वीडियो में आपसे पर्यावरणीय अर्थशास्त्र के कार्य क्षेत्र के बारे में चर्चा कर रहे हैं। ये BA पार्ट तृतीय का हमारा थर्ड पेपर का पहला टॉपिक चल रहा है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको पर्यावरणीय अर्थशास्त्र का मीनिंग, उसका नेचर और पर्यावरण का अर्थ, इन सब बिंदुओं पर आपसे चर्चा की थी। आज इसी टॉपिक को हम आगे बढ़ा रहे हैं और हम बात करेंगे आपसे पर्यावरणीय अर्थशास्त्र का कार्य क्षेत्र। छात्रों, पर्यावरणीय विधि के क्षेत्र को क्षेत्र कहना एक निश्चित विषय में बाँध देना होगा, क्योंकि पर्यावरणीय विधि का संबंध करीब करीब हर प्रकार की विधियों, विषयों से संबंधित है। जैसे पारिस्थितिकी, जैविकी और अर्थशास्त्र, मनोविज्ञान, लोक प्रशासन, जल विज्ञान, जीव प्रौद्योगिकी, राजनीति शास्त्र, इन सभी क्षेत्रों के साथ इसका कार्य क्षेत्र बनता है। चाहे उसमें आप इकोलॉजी की बात करें, बायोलॉजी की बात करें, जैविकी बात करें, अर्थशास्त्र की बात करें, मनोविज्ञान, लोक प्रशासन, जल विज्ञान, जीव प्रौद्योगिकी, राजनीति शास्त्र आदि, इन सभी की हम यदि बात करें तो ये सभी इसके कार्य क्षेत्र में आते हैं। प्रोफेसर रॉजर्स ने पर्यावरणीय विधि को कॉमन लॉ तथा संवैधानिक सिद्धांतों का मिश्रण बताया है। पर्यावरण विधि एवं संवैधानिक विधि आपस में जुड़े हुए हैं, क्योंकि संविधान में प्राण का अधिकार वर्णित है, जो कि पर्यावरण के स्वच्छ और शुद्ध होने पर ही उपलब्ध हो सकता है, अन्यथा नहीं। यदि हमारे आसपास का वातावरण ही अशुद्ध है तो यह हमारे जीने के अधिकार को समाप्त करता है, क्योंकि जीने के अधिकार के साथ स्वच्छ वातावरण होना आवश्यक माना गया है। अतः संवैधानिक विधि तथा पर्यावरण को आपस में चचेरे भाइयों की संज्ञा दी जाती तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। छात्रों, जो कानूनी विधि है और जो पर्यावरण है, ये आपस में एक चचेरे भाई की तरह माना गया है, इसमें इसकी कोई अतिशयोक्ति नहीं है। मतलब इनका इतना गहरा संबंध है कि इनको पारिवारिक संबंधों में जोड़ दिया है, ऐसा विल रोजर्स मानते हैं। इसके बाद यदि हम टॉमस की बात करें तो टॉमस कहते हैं कि पर्यावरण विधि के क्षेत्र के बारे में कहा गया है कि पर्यावरण विधि को राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। इनका अध्ययन पारिस्थितिकी और अर्थशास्त्र की जानकारी की अपेक्षा करता है। छात्रों, टॉमस की जो परिभाषा है या टॉमस के जो विचार हैं, वो कहते हैं कि पर्यावरण विधि को राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। पर्यावरण का संबंध राजनीति से जुड़ा हुआ है। इसका अध्ययन पारिस्थितिकी और अर्थशास्त्र की जानकारी की अपेक्षा करता है।
मैक मैकलागिन के अनुसार यदि हम बात करें तो मैकलागिन कहते हैं कि पर्यावरण के संबंधित विधि की व्युत्पत्ति को प्रमुख स्रोतों अर्थात न्यायालय द्वारा पूर्व न्यायिक निर्णयों के माध्यम से विकसित कॉमन लॉ और संवैधानिक विधि के अंतर्गत निर्मित विनिमय और उपविधियाँ शामिल हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो पर्यावरणीय विधि है या पर्यावरणीय अर्थशास्त्र है, इसका कार्यक्षेत्र काफ़ी व्यापक है। इसका संबंध सभी विषयों से देखा गया है। इसमें हम सभी प्रकार के विषयों के साथ इसके संबंध को पढ़ेंगे। तो पर्यावरण विधि का संबंध प्रशासनिक विधि तथा आपराधिक विधि से भी है, क्योंकि पर्यावरणीय अपराधों में आपराधिक मन स्थिति की संकल्पना और दंडात्मक अनुशक्तियां भी महत्वपूर्ण होती हैं। अतः पर्यावरण विधि का संबंध हर प्रकार के विषय से है, क्योंकि पर्यावरण का तात्पर्य हमारे आसपास के वातावरण से होता है। इस प्रकार हमारे आसपास तथा हमारे दैनिक जीवन में संबंधित समस्त विषयों का संबंध पर्यावरणीय विधि से होना अनिवार्य है। पर्यावरण विधि जनसंख्या नियंत्रण पर विशेष जोर देती है, क्योंकि जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती है, छात्रों प्राकृतिक संपदाओं का नष्टीकरण उत, उतना ही तीव्रता से होता है। वर्तमान में यह समस्या केवल एक देश की समस्या न होकर अंतर्राष्ट्रीय समस्या का रूप धारण कर चुकी है। जनसंख्या नियंत्रण के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर के प्रयास की आवश्यकता है। इस प्रकार निष्कर्ष स्वरूप यह कहना अप्रासंगिक नहीं होगा कि पर्यावरण कोई राजनीतिक सीमा नहीं जानता, यह केवल पारिस्थितिकी की सीमा के अंतर्गत कार्य करता है। पर्यावरणीय क्षेत्र विधि का क्षेत्र अत्यंत ही व्यापक क्षेत्र है, जिसने अपने अंदर हर प्रकार के विषय जो पर्यावरण से किसी भी प्रकार से संबंधित हैं को समेटे हुए हैं। पर्यावरण से जो विषय गहराई से जुड़े हैं उनमें प्रमुख निम्न हैं। नंबर एक, हम बात करें भौतिकी शास्त्र, जिनका संबंध पर्यावरण से रहा है। फिजिक्स, पर्यावरण के अनेक कारक जैसे ताप, प्रकाश आदि को समझने के लिए आपको फिजिक्स या भौतिक की जानकारी होना आवश्यक है। देखिए छात्रों, यहाँ एक इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच होता है और एक एक्सटर्नल डिसिप्लिनरी अप्रोच होता है। इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच में सभी विषयों को एक विषय में थोड़ा-थोड़ा पढ़ा जाता है। तो हम पर्यावरण के अंदर फिजिक्स पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, बॉटनी पढ़ रहे हैं, जूलॉजी पढ़ रहे हैं, मेट्रोलॉजी पढ़ रहे हैं, जियोग्राफी पढ़ रहे हैं, सोशियोलॉजी पढ़ रहे हैं, तो इन सभी के अंश को हम यदि एनवायरमेंटल स्टडीज़ में पढ़ते हैं, इकोनॉमिक एंड एनवायरमेंटल में पढ़ते हैं, तो ये इंटर डिसिप्लिनरी अप्रोच बनता है। इसके अलावा यदि आ, हम किसी क्षेत्र के व्यापक ज्ञान को यदि हम एक ही विषय में पढ़ते हैं तो फिर वो आपका एक्सटर्नल डिसिप्लिनरी अप्रोच होता है। तो हम पर्यावरण के अंदर फिजिक्स को पढ़ रहे हैं, ताप, प्रकाश, इनको पढ़ते हैं तो फिजिक्स का ज्ञान हमारे लिए ज़रूरी होता है। इसी प्रकार हम केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं, रसायन विज्ञान की बात कर रहे हैं, तो पर्यावरण के रासायनिक घटकों को समझने, प्रदूषक पदार्थ की प्रकृति, उनसे होने वाली क्षति, उनके उपचार को समझने के लिए पर्यावरण के क्षेत्र में रासायनिक शास्त्रियों की भी आवश्यकता होती है। तो एनवायरनमेंट के साथ हमें रसायन को समझने के लिए, रसायन विभिन्न प्रकार के अलग अलग जो केमिकल बनते हैं उनको समझने के लिए हमें रसायन विज्ञान की आवश्यकता महसूस होती है। इसके अलावा वनस्पति विज्ञान की हम बात करें तो समस्त वनस्पतियां पर्यावरण के उत्पादक हैं। उपभोक्ता जीव इन्हीं वनस्पतियों पर आधारित है। अतः वनस्पति विज्ञान की जानकारी के अभाव में पर्यावरण का अध्ययन संभव नहीं है। तो छात्रों, वनस्पति विज्ञान भी पर्यावरण के साथ पूरकता का काम करता है। इसके अलावा हम जूलॉजी की बात करें, प्राणी शास्त्र, जल, थल व नभ में व्याप्त सभी जीव जंतु पर्यावरण के महत्वपूर्ण अंग हैं। ये सभी वनस्पतियों एवं अन्य जीव जंतुओं का भक्षण करते हैं, अतः ये अनेक प्रकार के पर्यावरण को प्रभावित करते हैं। इस प्रकार एक पर्यावरणविद को प्राणी शास्त्र की जानकारी आवश्यक है, इसलिए प्राणी शास्त्र का अध्ययन भी हम एनवायरमेंट स्टडी में करते हैं। मेट्रोपोलॉजी की बात करें, मेट्रोलॉजी की बात करें, मौसम विज्ञान, तो इसमें मौसम संबंधी अनेक कारक जैसे तापमान, दाब, पवन, वर्षा, हिमपात, ओलावृष्टि आदि भी पर्यावरण एवं उसके जैविक व अजैविक घटकों को प्रभावित करते हैं, जिन्हें समझने हेतु मौसम विज्ञान की जानकारी भी अपेक्षित है। छात्रों, इसके अलावा हम भूगोल की बात करें तो भूगोल भी पर्यावरण का एक महत्वपूर्ण अंग बनता है। भिन्न भिन्न स्थानों पर पर्यावरण के घटक एवं जीव जंतु भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। इस तथ्य को भूगोल के अध्ययन से समझा जा सकता है। समाजशास्त्र, सोशोलॉजी, प्राकृतिक साधनों का दोहन एवं शोषण मनुष्य करता है।
मनुष्य यह कार्य अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए ही नहीं, वरन अलग अलग समाजों की प्रकृति के साथ अलग अलग परंपराओं के कारण भी करते हैं। इस तथ्य को समाजशास्त्रीय अध्ययन से समझा जा सकता है। अगला बिंदु हमारा बनता है पर्यावरण विधि के क्षेत्र को समझने हेतु अन्य विधियाँ या कृषि, मृदा विज्ञान, भूगर्भ शास्त्र, जियोलॉजी, अभियांत्रिक इंजीनियरिंग, पेडालॉजी, इसके अलावा सूक्ष्म जीव विज्ञान, माइक्रोबायोलॉजी, अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स से भी पर्यावरण का गहरा संबंध रहा है। पर्यावरण संरक्षण संबंधी नियमों के निर्माण और अनुशासन हेतु कानून की जानकारी भी अपेक्षित है। छात्रों, पर्यावरण का जो क्षेत्र है वो विस्तृत होने के कारण इसमें एक जीवमंडलीय वृहत परिस्थिति तंत्र से लेकर सूक्ष्म पारिस्थितिक तंत्र का अध्ययन किया जाता है। पर्यावरण के क्षेत्र में पर्यावरण के भौतिकी तथा जैविक घटकों की पारस्परिक अनुक्रिया का भौगोलिक अध्ययन किया जाता है। पर्यावरण के क्षेत्र में पर्यावरण के घटकों को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया आता है। पर्यावरण के क्षेत्र के विस्तृत अध्ययन में पर्यावरण के घटकों का अध्ययन करना अति आवश्यक है। तो छात्रों, यहाँ आपको ध्यान देना होगा कि हमने ये तो पढ़ लिया कि पर्यावरण के साथ किन किन विषयों का गहरा संबंध है, जिसमें हमने भौतिकी, रसायन, वनस्पति विज्ञान, प्राणी शास्त्र, मौसम विज्ञान, भूगोल, समाजशास्त्र, भूगर्भ शास्त्र, मृदा शास्त्र, कृषि, अभियांत्रिकी, सूक्ष्म जीव विज्ञान, अर्थशास्त्र जैसे विषयों का संबंध पर्यावरण के साथ हमने देखा है। लेकिन पर्यावरण के क्षेत्र की ही जब हम बात कर रहे हैं तो उस स्थिति में पर्यावरण के घटक को समझना अति आवश्यक है। तो पर्यावरण के कौन-कौन से घटक बनते हैं उनकी हम चर्चा यहाँ कर रहे हैं। तो पर्यावरण अनेक तत्वों से मिलकर बना है। इन तत्वों का प्रभाव जीवधारियों पर परिलक्षित होता है। पर्यावरणीय कारकों के प्रभाव के परिणाम स्वरूप जीवधारियों में प्रयुक्त क्रियाकलापों के कई अनुकूल उत्पन्न हो जाते हैं, जिससे वे जीव जीवित रह पाते हैं। ये कारक पर्यावरणीय कारक, पारिस्थितिकी कारक या सामान्य कारक और जैविक कारक तथा अजैविक कारक के रूप में जाने जाते हैं। पर्यावरणीय जटिलता के विभिन्न पारिस्थितिकी कारकों को समूह में एकत्रित किया गया है। पर्यावरणीय कारकों को दो समूहों में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक प्रत्यक्ष कारक होते हैं जो सीधे पर्यावरण से संबंध रखते हैं, एक अप्रत्यक्ष कारक होते हैं जो पर्यावरण के सहायक के तौर पर काम करते हैं। डायरेक्ट फैक्टर होते हैं, इनडायरेक्ट फैक्टर होते हैं। तो डायरेक्ट फैक्टर में प्रकाश, ताप, वायु की आर्द्रता, मृदा वायु, मृदा जल और मृदा पोषक तत्व आते हैं।
अप्रत्यक्ष कारकों के अंतर्गत हम भूमि की बनावट, मृदा जीवन, ऊंचाई, वायु तथा ढाल आदि कारकों को हम शामिल करते हैं। प्रसिद्ध वनस्पति वेता ऑस्टिंग ने 1948 ने पर्यावरण के विभिन्न कारकों में शामिल किया है। मृदा जल को ये पदार्थ में है, ताप प्रकाश दशाओं में है, वायु और गुरुत्व ये बल में शामिल किए हैं उन्होंने, जीव में पौधे एवं जंतु को शामिल किया है और समय को वर्णित किया है। तो पाँच प्रकार से ऑस्टिंग ने 1948 में इसके कार्य क्षेत्र को, इसके कंपोनेंट्स को बांटा है, जिसमें पदार्थ, बल, दशाएँ, जीव और समय को वर्णित किया गया है। छात्रों डा, डाबिन मायर की हम बात करें तो उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने सभी पर्यावरणीय कारकों को सात समान शीर्षकों में विभाजित किया है। अलग अलग विद्वानों ने यहाँ इन घटकों को अलग अलग तरीके से बताया है, जिसमें हम सात शीर्षकों की बात करेंगे तो मृदा, जल, तापमान, प्रकाश, वायुमंडल। मृदा, जल, तापमान, प्रकाश, वायुमंडल, अग्नि और जैविक कारक, ये सात कारक हैं जो इससे संबंधित हैं। अधिकतर पर्यावरणीय वेदों की पारिस्थितिकी कारकों को चार प्रकार से ही बांटा है। डाबिन मायर की बात करेंगे तो इन्होंने सात प्रकार से घटकों को बांटा है। ऑस्टिंग की बात करेंगे तो इन्होंने पाँच प्रकार से इस घटकों को बांटा है। लेकिन कॉमन यदि हम बात करें, सभी लोगों के विचारों को हम इसमें शामिल करें तो ज़्यादातर लोगों ने पारिस्थितिकी घटकों को चार भागों में बांटा है, जिसमें जो पहला घटक हमारा बनता है वो बनता है जलवायु कारक। क्लाइमेट फैक्टर्स होते हैं। जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक में प्रकाश, वायुमंडलीय तापमान, वर्षा, वायु की आर्द्रता, वायुमंडल, गैस आदि इसमें शामिल होते हैं। दूसरा जो कारक बनता है वो बनता है स्थलीय या भूआकृतिक कारक। पृथ्वी के भौतिक भूगोल से संबंधित कारकों को इस वर्ग में शामिल किया गया है। इसमें ऊंचाई, पर्वत श्रृंखला एवं घटित घटियों या घाटियों की दिशा, ढालों का खुलापन और तीव्रता, इन सब बातों को इसमें शामिल किया है। तीसरा जो इसमें कारक है वो मृदीय कारक है। ये कारक मृदा के निर्माण, उसके भौतिक एवं रासायनिक गुण और तत्संबंधी तथ्यों से संबंध रखते हैं। और चौथा जो कारक है इनमें जैवीय कारक को शामिल किया गया है। इसके अंदर जीवन के विभिन्न रूपों जैसे पौधे, जंतु, सूक्ष्म जीव आदि के बीच सभी प्रकार की अंतःक्रियाएँ शामिल होती हैं। तो छात्रों, मुख्य रूप से सभी जो पर्यावरणविद हैं वो पर्यावरण के कार्य क्षेत्र को चार भागों में बांटते हैं। जलवायु कारक होते हैं, जलवायु संबंधी घटनाओं को पढ़ा जाता है। स्थलीय व भूआकृतिक कारक होते हैं, भूमि की बनावट या स्थल की बनावट जो है उसको हम पढ़ते हैं। मृदीय कारक मृदा के भौतिक स्वरूप और रासायनिक स्वरूप को पढ़ते हैं इसमें हम, और जैविक कारक में हम जीव जंतुओं के बारे में इसमें शामिल करते हैं। तो कुल मिलाकर इसका जो संगठक क्षेत्र है वो चार तरीके से हमने बांटा है। अब देखिए, इसके अलावा यहाँ आगे हम बात करें तो कुछ भूगोलवेताओं ने मुख्यतः पर्यावरण के घटकों को दो प्रकार से ही बताया है, जिसमें बायोटेक है और एबायोटेक है। ठीक है, जैविक और अजैविक दो घटक माने। जैविक घटक वे घटक होते हैं जिनके अंदर जीवंश होता है, और अजैविक घटक वे घटक होते हैं जिनमें जीवंश नहीं होता है। जबकि सामान्य रूप से अधिकांश भूगोलवेत्ता द्वारा निम्नलिखित घटकों को शामिल किया गया है। अब हम सामान्य जो घटक है उनके बारे में हम चर्चा करें तो सबसे पहले बात आती है नंबर एक, लोकेशन, अवस्थिति। अवस्थिति एक ऐसा कारक है जिसका पर्यावरण के अंग के रूप में भौगोलिक अध्ययन किया जाता है। लोकेशन या अवस्थिति स्थित होती है, परंतु समय के साथ उसकी सापेक्षित महत्ता परिवर्तित होती रहती है। अवस्थिति को भूगोल शास्त्र में तीन भागों में विभाजित कर अध्ययन किया जाता है। एक ज्योमेट्रिकल होती है, ज्यामितीय अवस्थिति होती है, एक सामुद्रिक या स्थलीय होती है और एक समीपवर्ती स्थिति होती है। तो यह किसी भौगोलिक प्रदेश की अक्षांश व देशांतरीय स्थिति होती है, जिसके द्वारा उक्त प्रदेश की भू संदर्भ में जानकारी प्राप्त होती है। दूसरा सामुद्रिक व स्थलीय स्थिति है। समुद्र से घिरे हुए तथा समुद्र के सहारे स्थित भौगोलिक प्रदेशों में सामुद्रिक स्थिति का प्रभाव पड़ता है, जबकि महाद्वीपीय स्थिति में प्रदेश का समुद्र से कोई संबंध नहीं होता। महाद्वीपीय स्थिति में राज्य स्थल आवर्त होते हैं, जिसे आंतरिक स्थिति कहते हैं। महाद्वीपीय स्थिति में समुद्री भागों का समकारी लाभ न मिलने से कई आर्थिक क्रियाएँ अधूरी रहती हैं तथा स्थलीय सुविधाओं तक सीमित हो जाती है।
छात्रों, यहाँ तीसरा जो बिंदु बनता है वो बनता है समीपवर्ती देशों के संदर्भ में स्थिति। समीपवर्ती देशों के संदर्भ में स्थिति को परिभाषित करते हुए वेल्केनबर्ग ने लिखा है, राज्य के समीप स्थित देशों की संख्या एवं प्रकार क्या है, इसका प्रभाव राज्य के विकास पर निश्चित तौर पर पड़ता है। तो ये हमारी आ, सभी विद्वानों के अनुसार जो हम कंपोनेंट्स पढ़ रहे हैं उसमें पहला जो बिंदु था हमारा अवस्थिति, और इस अवस्थिति को हम चार भागों में हमने बांटा है। नंबर एक है हमारा ज्यामितीय अवस्थिति, जिसमें ज्योमेट्रिकल अक्षांशीय देशांतरीय मेथड्स के थ्रू हम उस चीज़ को देखते हैं। दूसरा सामुद्रिक व स्थलीय स्थिति है, जिन देशों के आसपास समुद्र होते हैं या समुद्री सीमाओं से घिरे हुए देश होते हैं वह इसका अध्ययन हम करते हैं। इसके अलावा समीपवर्ती देशों के संदर्भ में भी स्थिति बनती है, उसको हमने यहाँ देखा है। तो छात्रों, यहाँ दूसरा हमारा बिंदु बनता है रिलीफ, उच्चावच। पृथ्वी पर धरातलीय आकृति तथा पर्वत, पठार तथा मैदान पर्यावरण के प्रभाव की सीमा निर्धारित करती हैं। मुख्य रूप से धरातलीय आकृतियों का प्रभाव जलवायु पर दृष्टिगत होता है तथा जलवायु दशाओं के आधार पर ही भौतिक एवं सांस्कृतिक वातावरण की प्रकृति निश्चित होती है। छात्रों, उच्चावच भी पर्यावरण का कंपोनेंट्स है और इसको हम इसमें पढ़ते हैं। तो पृथ्वी पर धरातलीय आकृति पर्वत, पठार, मैदान पर्यावरण के प्रभाव की सीमा निर्धारित करती है। मुख्य रूप से धरातलीय आकृति का प्रभाव जलवायु पर दृष्टिगत होता है तथा जलवायु की दशाओं के आधार पर ही हम भौतिक व सांस्कृतिक वातावरण की प्रकृति निश्चित करते हैं। तो छात्रों, अलग अलग प्रकार के हमने यहाँ कंपोनेंट्स पढ़े हैं विद्वानों की राय के अनुसार, तो इनको थोड़ा आपको अपनी बुक से भी देखना है और इनके आपको नोट्स तैयार करने हैं, आप इनको पढ़िएगा। जो बातें आपको समझ नहीं आती हैं वो आप पूछ लें हमसे। अब मैं अगले वीडियो में इन्हीं घटकों को आपको और विस्तार से आगे जो बिंदु बनते हैं इसमें उन पे मैं आपसे चर्चा करूंगा। धन्यवाद।